Class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 12 जिसका नाम है Area Related to Circles, इस चैप्टर की Exercise 12.2 के question number 10 को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Exercise 12.2 का question number 10 सॉल्व करते हैं। An umbrella has 8 ribs which are equally spaced. एक अम्ब्रेला है, उसके अंदर टोटल 8 रिब्स हैं। देखो इस तरह का अम्ब्रेला होता है ना, आपको पता ही है, यहाँ पे एक छोटा सा बटन होता है, बटन को प्रेस करते हैं, अम्ब्रेला ऐसे फटाक से ओपन हो जाता है। ये बीच में अम्ब्रेला के ना ऐसे स्टील की वायर्स होती हैं और स्टील वायर्स के बीच में फिर वो अम्ब्रेला का मटेरियल होता है। तो ये दो कॉन्जिक्यूटिव स्टील वायर्स के बीच वाला जो पोर्शन है ना, उस पोर्शन को रिब्स बोल के रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्लियर हो गया? अम्ब्रेला के अंदर रिब्स का मतलब क्या है? अम्ब्रेला के अंदर ये वाली जो स्टील वायर्स होती है ना, स्टील वायर्स के बीच में जो कपड़ा होता है या जो भी प्लास्टिक का मटेरियल होता है अम्ब्रेला का, दो स्टील वायर्स के बीच वाला जो पोर्शन है उस पोर्शन को रिब्स बोला जा रहा है। तो अम्ब्रेला हैज 8 रिब्स। तो यहाँ पे देखो 1 2 3 4, चार आपको नजर आ रहे हैं, बाकी के जो चार हैं वो दूसरी तरफ हैं, उधर से आप देखोगे तो आपको नजर आएंगे। टोटल 8 रिब्स हैं। Assuming umbrella to be a flat circle of radius 45 centimetre. आप ऐसे इमेजिन कर लो, ये जो अम्ब्रेला का ऊपर वाला पोर्शन है ना, इसको अगर पूरा ही ऊपर कर दिया जाए तो ऐसा वो एक फ्लैट सर्कल बन जाएगा और इसका रेडियस 45 है, ये भी हमें क्वेश्चन में डायरेक्टली दे रखा है। Find the area between two consecutive ribs. ये दो स्टील वायर्स के बीच वाला जो एरिया है ना, वो हमने निकालना है। क्वेश्चन समझ आ गया? बहुत ही आसान है। अम्ब्रेला हमें दे रखा है, अम्ब्रेला के अंदर पहले तो आपको रिब्स का मतलब क्लियर होना चाहिए। ये वाली जो दो स्टील वायर्स होती है ना, स्टील वायर्स के जो बीच वाला एरिया है उसे रिब्स बोल रहे हैं। और क्वेश्चन के अंदर ये बोल दिया, एज्यूम कर लो, मान लो कि जो अम्ब्रेला है वो ऐसे इसको पूरा ओपन कर दो तो एक फ्लैट सर्कल ही बनता होता है। तो दो रिब्स के बीच वाला जो एरिया है वो हमने निकालना है। अम्ब्रेला के अंदर की जो स्टील वायर्स हैं वो अम्ब्रेला को टोटल 8 रिब्स में डिवाइड कर रही हैं। तो पूरे सर्कल के एरिया को आप 8 से डिवाइड कर दो। ऐसा करने से आपके पास एक पोर्शन का मतलब एक सेक्टर का एरिया आ जाएगा या एक रिब का एरिया आ जाएगा। तो आपका आंसर ऐसे बनेगा, area between two consecutive ribs. Consecutive का मतलब साथ साथ वाले, मतलब दो साथ साथ वाली स्टील वायर्स जो एक के बाद एक आ रही हैं, दो साथ साथ वाली स्टील वायर्स के बीच का एरिया निकालना है। तो area between two consecutive ribs पूरा लिखना चाहो तो पूरा लिख देना, या directly area is equal to one upon eight into pi r square. Circle को 8 पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं ना, ये वाले जो रिब्स हैं, तो सर्कल के एरिया को 8 से आप डिवाइड कर दो, आपके पास एक पोर्शन का एरिया आ जाएगा। बस आगे वैल्यूज पुट करनी है। वन अपॉन एट का one upon eight as it is, pi की value twenty two by seven, radius forty five है, डायरेक्टली दे रखा है। दो बार इसलिए लिखा है क्योंकि ऊपर स्क्वायर है।
बस ये आसानी से सिंप्लीफाई हो जाएगा। 22 और एक डिवाइड हो रहा है ना, 2 से डिवाइड कर लो तो ये 11 बाय फोर रह जाता है। ये 45 मल्टीप्लाई बाय 45 वो 2025 होता है। ये डिनोमिनेटर वाला 7 as it is. Numerator numerator से मल्टीप्लाई होगा, डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होगा। 4 multiply by 7 is equal to 28 और 11 से इसको मल्टीप्लाई करके 22275 आ जाता है। तो दिस इज द आंसर। आप डिवाइड करने का अगर आपका मन कर रहा हो तो कर देना डिवाइड। यहाँ पे हमने इसलिए डिवाइड नहीं किया क्योंकि बुक के अंदर भी यही आंसर दे रखा है, पर एग्जाम के अंदर आपको सपना थोड़ी आएगा कि यहाँ पे आंसर छोड़ना है या फिर डिवाइड करना है, तो आपने डिवाइड कर ही देना है। फाइनल आंसर आप अपना डेसिमल पॉइंट के अंदर एग्जाम के अंदर निकाल आना। तो two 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 seven five upon twenty eight, this is the answer. Calculation हो जाने के बाद लास्ट में यूनिट जरूर लगाना है। एरिया था ना तो सेंटीमीटर स्क्वायर, ये वाला यूनिट यूज होगा।